सोशल मेडिया के जरीए लोगों का दिल जीतने के बाद यूटुबर एलविश यादो ने बिग बॉस OTT2 का खिताब जीतकर भी इतिहास रच दिया है और इस वज़ा से एलवेश सोशल मेडिया पर भी आजकाल खुब ट्रेंड कर रहे हैं तो आज के इस वीडियो में एक बाद फिर से मैं हाजिर हूँ आपके साथ एक और नई बयोगरफी लेकर यूटुबर एलविश यादो का जन्म 14 सितंबर साल 1997 को गुडगाओं हरियाना में हुआ है वो आए दिन अपने यूटुब अकाउंट पर कॉमेडी और डेली व्लॉग अपलोड करते रहते हैं यूटुब पर उनके एक नहीं बलकि साथ साथ चैनल है जिन में से हर एक चैनल पर उनके लाखो सब्सक्राइबर है इनके साथ ही उन्हें गोल्ड और सिल्वर यूटुब प्ले बटन भी मिले है भई नॉर्मल इनसान को ये बटन हासिल करने के लिए कितना जादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है ये तो हमारा आप अच्छे से जानते ही होगे लेकिन आपको बता दे कि वो सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं और इसके साथ ही सोशल मीडिया पर टिक टो को रोश्ट करने की वज़़े से वो काफी फेमस हो गए थे उनके इस वीडियो को करीब 10 करोड से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं और उनके इस वीडियो के वज़़े से इंटरनेट पर भी काफी विवाद हुआ था वही अब बात करें एल्विश के पढ़ाई की तो एल्विश एमिटी इंटरनेशनल स्कूल हरियाना से अपनी स्कूलिंग कम्पलीट की है और इसके बाद बैचलर आफ कॉमर्स के लिए दिल्ली के हंसराज कॉलेज में एड्मिशल लिया वही इनके लव लाइफ की बात करें तो यूटुबर ने कभी ओफिशल तोर पर अपने लव लाइफ का जिक्र नहीं किया है लेकिन ऐसी अफवाह थी कि वो यूटुबर किर्ती महरा को डेट कर रहे थे किर्ती अकसर एल्विश के साथ उनके यूटुब वीडियो और व्लॉग्स में दिखाई देती रही है वो इस्टार्टिंग में अपने चैनल का नाम दा सोशल फैक्टरी रखा था लेकिन बाद में उन्होंने इसे बदल कर एल्विश यादो कर दिया इतना ही नहीं वो जाने माने यूटुबर हर्श बेनिवाल के साथ भी ब्लॉग बनाए है इसके अलावा एल्विश यादो फेमस यूटुबर आशिश चंचलानी से इंस्पायर है जिस वज़े से एल्विश ने ओनलाइन फेमस होने का फैसला किया और यूटुब पर वीडियो बना कर अपलोड करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते वो एक फेमस यूटुबर बन गया और अब वो बिग बॉस OTT सीजन 2 की ट्रॉफी को भी अपने नाम कर इतिहास रच दिया है बता दे कि एल्विश यादो लगजरी कारों के भी काफी शौकीन है उनके पास हुंड़े वर्ना और फर्चुनर समेत कई लगजरी गाडिया भी है तो क्या आप भी एल्विश के फैन है तो कमेंट करके जरूर बताए और बॉलिवूट से जोड़ी लेटेस्स अब्डेट गॉसिप और बायोग्राफी के लिए डून फॉगेट तो लाइक, सुब्सक्राइब और शेयर सेलेफ़री को